बच्चों के हलचल से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं मेरे पास। अगर बात किया जाए उन क्वेश्चंस की तो ये पूछा जाता है कि कुछ बच्चे जो होते हैं वो माँ के पेट के अंदर ज़्यादा हलचल करते हैं, कुछ बच्चे जो होते हैं वो कम हलचल करते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जिनकी हलचल तीसरे महीने से आने लगती है, कुछ बच्चों की हलचल चौथे महीने से आती है। कई बार ऐसे भी क्वेश्चन करते हैं जो आजकल की जो न्यू मॉम बनने वाली होती है वो बहुत ज़्यादा कैलकुलेटिव हो चुकी है, तो इस तरह का क्वेश्चन भी अराइज किया जाता है कि एक दिन के अंदर 24 घंटे के अंदर बच्चा कितनी बार हलचल करना चाहिए। बच्चे के हलचल से जुड़ी हुई बहुत सारे सवाल आते हैं। कई बार ये भी पूछा जाता है कि जब उनकी प्रेगनेंसी का लास्ट समय चल रहा होता है, कहने का मतलब कि नौवां महीना चल रहा होता है, इस टाइम में बच्चे की हलचल कितनी आनी चाहिए? क्या इस टाइम के अंदर बच्चे की हलचल कम आना या एक या दो दिन पर आना, क्या ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी का साइन है? बहुत सारे मिथ हैं बच्चे की हलचल से रिलेटेड। तो चलिए गाइज, इस वीडियो के अंदर मैं आपके सारे डाउट को क्लियर करूंगी। अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो आज के आज ही आपको हलचल से ही काफ़ी आसानी से आप पता चला लेंगे कि आपकी प्रेगनेंसी जो है वो एक हेल्दी प्रेगनेंसी चल रही है। और जब भी एक प्रेगनेंसी हेल्दी चलती है तो माँ की जो टेंशन होती है वो सारी की सारी टेंशन दूर हो जाती है। तो बस एक वीडियो को देखकर आप अपनी टेंशन को दूर कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि बच्चे कब से हलचल स्टार्ट करते हैं। बच्चे का जब अपना मर्जी होता है, या तो तीसरे महीने से हलचल स्टार्ट करता है या चौथे महीने से। ओवरऑल अगर वीकली काउंट करें तो वो 24 वीक तक सभी बच्चे की हलचल आ जाती है। और एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था, बच्चे के दिल की धड़कन कब आती है? वो सिक्स वीक पर सभी बच्चे की आ जाती है। और अगर किसी किसी की लेट हो रही है, कोई प्रॉब्लम है आ, जो बच्चे की माँ है उनको, या कोई दवाइयाँ ले रही है, किसी भी तरह से रिलेटेड कोई कॉम्प्लिकेशंस है इस वीक में, फाइनली ट्वेल्व वीक तक सभी बच्चे की दिल की धड़कन आसानी से आ जाती है। तो हम यहाँ टॉपिक पे आते हैं, बच्चे की हलचल के ऊपर हम बात करते हैं। बच्चा जब भी तीसरे या चौथे महीने में जब भी पहला हलचल करता है, वो माँ के लिए बहुत कह सकते हैं कि सुखद एहसास होता है। वो आपको एक स्पेशल कह सकते हैं स्पेशल फीलिंग दिलाता है बच्चा, और आपको स्पेशल होने का एक एहसास भी दिलाता है कि आप ही बच्चे की माँ हैं। और इस चीज़ से रिलेटेड आपको जो हलचल होता है बच्चे की, इस तरीके से अप एंड डाउन जैसे स्विच होता है ना, ऑन ऑफ ऑन ऑफ, इस तरीके का आपको महसूस होगा अपने पेट के अंदर। तो ऐसी फीलिंग आना, ऐसी चीज़ें होना, ये एक बच्चा एहसास दिलाता है। तो वो बहुत अच्छा होता है एक माँ के लिए, और एक हेल्दी प्रेगनेंसी का आसानी से ये इशारा भी करता है।
अब साथ ही साथ यहाँ पे एक चीज़ हम यहाँ पे बात करेंगे कि एक बच्चा जो होता है वो कितनी बार हलचल करता है एक दिन के अंदर। अगर एक दिन के अंदर बात किया जाए तो ये इसे कैलकुलेट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अगर आप ऐसे डे वाइज मान लीजिए कि मंडे को आपका बच्चा पाँच बार हलचल किया, हो सकता है ट्यूसडे को दो बार करे, हो सकता है वेडनेसडे को सात बार कर दे, हो सकता है थर्सडे को एक बार करे। तो ये चीज़ें होती है बच्चों के साथ हिसाब किताब, कभी वो ज़्यादा हलचल करते हैं, कभी वो कम हलचल करते हैं। कई बार जब आप रात में सोई रहती हैं तो रात में हलचल कर लेते हैं, उस दिन आपको लगेगा कि दिन में एक ही बार हलचल आया, क्योंकि बच्चा रात बार रात में तीन चार बार हलचल कर चुका है। कई बार जो स्लीपिंग साइकिल होता है, बात किया जाए, आप रात में सोती हैं दिन में जगती हैं, हो सकता है कई बार बच्चे अपोजिट कर लेते हैं, उनको टाइम वाइम का तो कुछ पता नहीं रहता है कि कब सोना है, कब सुबह, कब रात है, क्या है। तो वो बच्चे कई बार दिन में सोना स्टार्ट कर देते हैं। जब आप दिन में जगी हैं, बच्चा आपका पेट में सोया हुआ है, और जब आप रात में सो रही हैं अब वो हलचल कर रहा है, तो उसकी टाइमिंग अलग, आपकी टाइमिंग अलग, तो कैलकुलेट नहीं हो पाता है ओवरऑल। और लास्ट नाइन मंथ की अगर यहाँ पे बात करें तो कम आता है Bache Ki Halchal, क्योंकि बच्चे का साइज़ बढ़ा हुआ होता है ना, फ्लूइड की मात्रा भी कम हो जाती है लास्ट नाइन मंथ के अंदर, और जगह इतना नहीं होता है माँ के पेट के अंदर कि बच्चे पहले के जैसा उछल कूद करें और मूवमेंट करें और बहुत ज़्यादा हलचल करें। मैंने पर्सनली नोटिस किया कि बच्चे एक जगह रहते हैं, अपने सर को उठाते हैं या पैरों को उठाते हैं, तो उस टाइम पेट में एक दर्द होने लगता है कि अजीब सा जकड़न सी होने लगना, इस तरह की फीलिंग होती है। लेकिन अगर नाइन मंथ में बच्चे की एक या दो बार एक दिन के अंदर हलचल नहीं आ रही है या दो दिन तक आपको बच्चे की हलचल नहीं आई, तब आप डॉक्टर से मिलिए, क्योंकि बच्चे की एक बार भी एक दिन में हलचल आ रही है ना, चाहे कोई भी मंथ है, बच्चा आराम से आपका हेल्दी है और स्वस्थ है। I think इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया, देन मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।